Hey guys, welcome to my study Dost YouTube channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो। तो फ्रेंड्स, कुछ भाइयों की डिमांड थी कि सर unit and dimension पर वीडियो बनाया जाए, तो आप ही की डिमांड को हम पूरा करते हुए आज unit and dimension topic discuss करेंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा एक नंबर का फिक्स आपका unit and dimension आता है, ठीक है, कभी-कभी दो या तीन नंबर का भी आ जाता है, ठीक है। तो इस टॉपिक को हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पॉइंट नंबर वन, फ्रीक्वेंसी आवर्ती, एंगुलर फ्रीक्वेंसी कोणीय आवर्ती, एंगुलर वेलोसिटी कोणीय वेग, वेलोसिटी ग्रेडियंट वेग प्रवणता। तो हमेशा याद रखना भाई, इन सब की एक ही dimension होती है, इन सब की एक ही dimension है, वो क्या है? M zero L zero T की पावर माइनस वन। क्या है? M zero L zero T की पावर माइनस वन। तो हमेशा याद रखना, फ्रीक्वेंसी आवर्ती, एंगुलर फ्रीक्वेंसी कोणीय आवर्ती, एंगुलर वेलोसिटी कोणीय वेग और वेलोसिटी ग्रेडियंट वेग प्रवणता एक ही dimension है इन सब की, क्या है? M zero L zero T की पावर माइनस वन। चलते हैं सेकंड पॉइंट, वर्क कार्य, हीट ऊष्मा, पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा, इंटरनल एनर्जी आंतरिक ऊर्जा, टॉर्क बल आघूर्ण, कपल युग्म, मोमेंट ऑफ फोर्स बल आघूर्ण। इनकी भी भाई एक ही dimension है और वो dimension है आपकी M one L square T minus two. क्या है? M one L square T minus two. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं थर्ड पॉइंट, प्रेशर दाब, स्ट्रेस तनाव, यंग मॉड्यूलस यंग प्रत्यास्थता गुणांक, बल्क मॉड्यूलस आयतन प्रत्यास्थता गुणांक, मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी दृढ़ता मापांक, एनर्जी डेंसिटी ऊर्जा घनत्व। तो इन सब की भाई सेम dimension होती है। क्या होती है? एम वन एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू। क्या होती है? एम वन एल की पावर माइनस वन टी की power minus two. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं फोर्थ पॉइंट, मास यानी द्रव्यमान, इनर्शिया यानी जड़त्व। तो इन सब की भी, इन दोनों की भी सेम dimension होती है। क्या होती है? M one L zero T zero. क्या होती है? M one L zero T zero. चलते हैं फिफ्थ पॉइंट, मोमेंटम यानी संवेग, इंपल्स यानी आवेग। तो इन दोनों की भी सेम dimension होती है। क्या होती है? M one L one T की पावर माइनस वन। क्या होती है? M one L one T की पावर माइनस वन। और भाई मैं बताना चाहूँगा आपको कि ये दोनों आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हुए हैं कि इन, इन पेयर में मतलब कौन सा पेयर एकदम सही dimension है, मतलब जिनकी सेम dimension है वो पेयर सेलेक्ट कीजिए। इस टाइप के क्वेश्चन आपके इस वाले मेथड पे काफ़ी बने हैं, तो आपके ये वाले एग्जाम्पल उसमें काफ़ी था। तो हमेशा याद रखना मोमेंटम यानी संवेग और इंपल्स यानी आवेग की दोनों की क्या होती है, सेम dimension होती है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना एंगुलर मोमेंटम या इंपल्स में, तो वो मैं अभी आगे डिस्कस कर दूंगा एंगुलर मोमेंटम वाला वो भी, ठीक है। तो याद रखना हमेशा मोमेंटम के साथ इंपल्स की क्या होती है, सेम dimension होती है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं सिक्स पॉइंट, मोमेंटम इंपल्स की क्या होती है, सेम dimension होती है, हमेशा याद रखना। काफ़ी टाइम रिपीट हुआ है भाई ये।
सिक्स पॉइंट क्या है? एसलेशन यानी त्वरण, जी यानी गुरुत्वीय त्वरण, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी यानी गुरुत्व क्षेत्र की तीव्रता। तो इन तीनों की क्या होती है? सेम dimension होती है, वो होती है आपकी M zero L one T की पावर माइनस टू। क्या होती है? M zero L one T की पावर माइनस टू। चलते हैं सेवन पॉइंट, थ्रस्ट, फोर्स यानी बल, वेट यानी भार, एनर्जी ग्रेडियंट ऊर्जा प्रवणता, इन चारों की भाई सेम dimension होती है। क्या होती है? M one L one T की power minus two, M one L one T की पावर माइनस। तो चलो आगे डिस्कस करते हैं एट्थ नंबर पॉइंट। तो हमेशा याद रखना, थ्रस्ट, फोर्स यानी बल, वेट यानी भार, एनर्जी ग्रेडियंट ऊर्जा प्रवणता, इनकी क्या होती है? M one L one T minus two dimension होती है। तो हमेशा याद रखना M one L one T minus two. चलते हैं eight number point, angular momentum कोणीय संवेग, प्लांक्स कांस्टेंट प्लैंक स्थिरांक। तो इनकी भी क्या होती है? सेम dimension होती है और काफ़ी टाइम रिपीट हुआ है भाई ये वाला क्वेश्चन, तो इसकी भाई वैल्यू बहुत है, इंपॉर्टेंस बहुत है और आगे भी इसके चांसेस हैं आने वाले एग्जाम्स में। तो इस इन दोनों की भी क्या होती है? सेम dimension होती है। क्या होती है? M one L square T inverse. क्या होती है? M one L square T inverse यानी टी की पावर माइनस वन। तो याद रखना हमेशा एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस वन, इनकी क्या होती है? dimension होती है। चलते हैं ninth number point, surface tension पृष्ठ तनाव, सरफेस एनर्जी पृष्ठ ऊर्जा, फोर्स ग्रेडियंट प्रवणता बल और स्प्रिंग कांस्टेंट कमानी स्थिरांक। तो इन सब की भी क्या होती है? सेम dimension होती है, वो होती है आपकी M one L zero T की पावर माइनस टू। क्या होती है? M one L zero T की power minus two. I hope आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं टेंथ नंबर पॉइंट की तरफ। स्ट्रेन यानी विकृति, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपवर्तनांक, रिलेटिव डेंसिटी आपेक्षिक घनत्व, एंगल कोण, सॉलिड एंगल ठोस कोण, डिस्टेंस ग्रेडियंट दूरी प्रवणता, रिलेटिव परमेबिलिटी आपेक्षिक चुंबकीयशीलता, रिलेटिव परमिटिविटी आपेक्षिक विद्युतशीलता और इसका दूसरा नाम है परावैद्युतांक यानी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो इन सब की भी क्या होती है? सेम dimension होती है और वो होती है आपकी M zero L zero T zero यानी dimension लेस यानी विमीयहीन होते हैं, इनकी कोई dimension नहीं होती। तो हमेशा याद रखना स्ट्रेन हो गया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी अपवर्तनांक, रिलेटिव डेंसिटी आपेक्षिक घनत्व, कोण, ठोस कोण, दूरी प्रवणता डिस्टेंस ग्रेडियंट या रिलेटिव परमेबिलिटी आपेक्षिक चुंबकीयशीलता या रिलेटिव परमिटिविटी आपेक्षिक विद्युतशीलता परावैद्युतांक। तो इन सब की क्या होती है? dimension लेस होते हैं ये सारे के सारे। M zero L zero T zero इनकी क्या होती है? dimension होती है। चलते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, यदि पी प्रेशर दिया गया है, दाब, वी वॉल्यूम दिया गया है, आयतन, और टी क्या दिया गया है, टेम्परेचर, ताप दिया गया है, एम यानी द्रव्यमान, मास दिया गया है, आर क्या दिया गया है, गैस कांस्टेंट, गैस स्थिरांक, सी क्या दिया गया है, स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा, और एल क्या दिया गया है, गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट, और डेल्टा टी क्या दिया गया है, राइज इन टेम्परेचर, ताप में बढ़ोतरी। तो देखो हमेशा याद रखना, जब भी P V R T M L M C delta T की क्या पूछी जाए dimension, तो इसकी dimension एनर्जी के बराबर होती है, और एनर्जी, एनर्जी की आपको पता होगा क्या होती है, M one L square T minus two. क्या होती है, M one L square T minus two. तो जब भी आपके एग्जाम में आए P V R T M L M C delta T, तो उनकी dimension क्या होती है, एनर्जी के बराबर होती है, और एनर्जी की क्या होती है, M one L square T minus two. क्या होती है, M one L square T minus two. और इन सब के मतलब आपको ऊपर दिए गए हैं, तो याद रखना पी यानी प्रेशर, we यानी वॉल्यूम, टी यानी टेम्परेचर, एम यानी मास, आर यानी गैस कांस्टेंट, सी यानी स्पेसिफिक हीट, एल यानी लेटेंट हीट, और delta T rise in temperature, ताप में बढ़ोतरी। ठीक है, तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन बने आप आसानी से कर लोगे, I hope. Twelfth number point, thermal capacity, ऊष्माधारिता, गैस कांस्टेंट, गैस नियतांक, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, बोल्ट्जमैन नियतांक, एंट्रोपी, एंट्रोपी। तो इन चारों की भाई सेम dimension होती है, वो होती है आपकी M one L square T minus two K minus one. क्या होती है, M one L square T minus two K minus one. ठीक है, तो हमेशा याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट, एक मिनट। यदि आर क्या दी गई हो, रेजिस्टेंस, एक मिनट, और एल क्या दी गई हो, इंडक्टेंस, प्रेरकत्व, सी क्या दिया गया हो, कैपेसिटेंस, धारिता, वी क्या दी गई हो, पोटेंशियल, विभव, आई क्या दिया गया हो, इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत धारा, और टी क्या दिया गया हो, टाइम, समय, और क्यू क्या है, चार्ज है, आवेश है। तो भाई हमेशा याद रखना एल अपॉन में आर, रूट में एल सी और आर सी किसकी dimension होती है, टाइम की होती है, यानी M zero L zero T one होता है। क्या होता है, M zero L zero T की पावर वन, एल अपॉन में आर, रूट में L C and R C, dimension इसकी फाइंड करो तो हमेशा याद रखना M zero L zero T की पावर वन। ठीक, और भाई यदि हम इसी का उल्टा कर दें, यानी हम बोलते हैं आर अपॉन में एल, वन अपॉन में रूट में एल सी और वन अपॉन में आर सी, अब ये किसकी dimension है, अब ये फ्रिक्वेंसी हो जाएगा, यानी M zero L zero T की पावर माइनस वन, और टी की पावर माइनस वन क्या होता है, फ्रिक्वेंसी होती है। तो हमेशा याद रखना ये किस में चेंज हो जाएंगे, फ्रिक्वेंसी हो जाएगी, यानी टी की पावर माइनस वन हो जाएगा। Second point, I square R T, V square T upon में R, V I T, Q V, L I square, Q square upon में C and C V square, इन सब की dimension क्या होती है, एनर्जी के बराबर होती है, और एनर्जी की क्या होती है, M one L square T minus two. क्या होती है, M one L square T minus two. वैसे तो भाई इस टाइप के क्वेश्चन अभी दो तीन साल से आ नहीं रहे हैं, बट पता नहीं कभी भी क्या आ जाए। ठीक है, तो आप तैयार करके रखना इस टाइप के कॉन्सेप्ट भी, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन भी। चलते हैं नेक्स्ट।
फोर्टी नंबर, डायमेंशनल कांस्टेंट यानी विमीय नियतांक, प्लांक्स कांस्टेंट, मतलब जब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन इस टाइप के बनेंगे कि इनमें से डायमेंशनल कांस्टेंट कौन सा है, तो आपको चार ऑप्शन दिए गए होंगे और चार में से इनमें से तीन में से कोई एक ऑप्शन दिया गया होगा, तो हमको उसी को सिलेक्ट करना है, ठीक है। हमेशा याद रखना ये तीन ही होते हैं, dimensional constant, Planck's constant H, Planck नियंत्रण, प्लांक स्थिरांक, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी, गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक, और velocity of light in vacuum, निर्वात में प्रकाश का वेग। तो ये क्या होते हैं, तीनों के तीनों डायमेंशनल कांस्टेंट यानी विमीय नियतांक होते हैं, ठीक है। चलते हैं next point, fifteen number, dimensionless variable, एक मिनट, डायमेंशनलेस वेरिएबल एग्जाम्पल है एंगल यानी कोण, स्ट्रेन यानी विकृति, स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी विशिष्ट गुरुत्व, ठीक है। तो ये किसके एग्जाम्पल होते हैं, डायमेंशनलेस के वेरिएबल के एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एक क्वेश्चन दिया है मैंने आपको, which of the following sets can not enter into the list of fundamental quantities in any system of units. निम्नलिखित में से कौन सा सेट किसी भी सिस्टम की मूलभूत मात्रा की सूची में दर्ज नहीं हो सकता। ऑप्शन है आपके सामने, लेंथ टाइम वेलोसिटी, लंबाई समय और वेग, लेंथ मास एंड वेलोसिटी, लंबाई द्रव्यमान और वेग, मास टाइम एंड वेलोसिटी, द्रव्यमान समय और वेग, लेंथ टाइम एंड मास, लंबाई समय और द्रव्यमान, ठीक है। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी टिपिकल भी है, इसमें कोई शक नहीं है। तो चलते हैं हम इसके राइट आंसर की तरफ। तो मैं भाई आपको बताना चाहता हूँ, option number A will be right, length time and velocity, लंबाई समय और वेग कभी भी एक साथ नहीं आएंगे आपके फंडामेंटल unit में, ठीक है। तो हमेशा याद रखना मूलभूत मात्रा में कभी भी ये एक साथ नहीं आएंगे, बाकी के तीनों एक साथ आ सकते हैं, but length time and velocity, लंबाई समय और वेग आपको कभी एक साथ देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। और मैं भाई मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, ज़िंदगी में अगर आगे बढ़ना है तो कभी निर्भर मत रहना गैरों पर, क्योंकि मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जो खड़े हैं अपने पैरों पर। और एक बात ध्यान रखना, ये मंजिलें बड़ी ज़िद्दी होती हैं, हासिल कहाँ नसीब से होती हैं, मगर वहाँ तूफ़ान भी हार जाते हैं जहाँ कश्तियाँ ज़िद पे होती हैं। अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना, और जो भाई लोग पहली बार आए चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी फिजिक्स की और इंग्लिश की इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। तो चलो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय। ख्याल रखना भाई अपना, सभी भाई लोग।